Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम बात करते हैं एक ऐसा टॉपिक जो कहीं ना कहीं आप जो है हर आदमी अपनी लाइफ में जो है वो परेशान है, हेडेक। यूँ तो अगर ज़िंदगी को सही नहीं जियो तो ये भी एक हेडेक है, बट दोस्तों उसको सही मायने में हम जिए तो वो हेडेक आपका सोल्व हो सकता है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, नहीं तो आपको ये अनेक जो उपयोगी वीडियोस के नोटिफिकेशन से आगे आप वंचित रह जाओगे। सो दोस्तों, चलो बात करते हैं हेडेक। दोस्तों, हेडेक that means हमारे सिर में अनएक्सप्लेन्ड दर्द का होना, पेन का होना, जिसको आप सबको बताने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अगर हम हेडेक की बात करते हैं तो यूँ तो ये हेडेक इतना ब्रॉड टॉपिक है कि जो बात करने वाले को भी हेडेक हो सकता है। बहुत सारे इसके अनगिनत रीज़न हैं, बट हम फोकस करते हैं हमारी ENT से रिलेटेड क्या वो कारण है जो आपको हेडेक दे सकते हैं। दोस्तों, हम बात करते हैं मोस्ट कॉमन, अगर हम जो रीज़न है ENT से रिलेटेड हेडेक है, उसमें दोस्तों हमारा जो nose है वो इस हेडेक के लिए मेनली रेस्पॉन्सिबल, एक मेन कल्प्रिट होता है। nose में क्या क्या हो सकता है दोस्तों? nose के अंदर गॉड ने एक पार्टीशन बनाया है जिसको हम सेप्टम बोलते हैं। वो nose को दो पार्ट में डिवाइड करता है एंड दोनों तरफ से हमारे को इक्वल ब्रीदिंग होती है, नेजल वॉल होते हैं। बहुत बार दोस्तों जो हमारा सेप्टम है वो डेविएटेड होता है, टेढ़ा होता है, उसका एक पार्ट बिल्कुल नुकीला होता है जिसको हम सेप्टल स्पर बोलते हैं। वो सेप्टल स्पर हमारे जो लेटरल नेजल वॉल है, जो हमारा ये नाक है और ये बीच में सेप्टम है, इसको पिंच करता है। जो यूजुअली आप जनरल प्रैक्टिशनर या कहीं पे दिखाते हैं तो हमें पता नहीं होता, जिसको हम राइनोजेनिक हेडेक बोलते हैं। तो दोस्तों उस डेविएशन के कारण, यानी जिसको हम DNS भी बोलते हैं, deviated nasal septum, और बहुत सारे जो लेमैन लैंग्वेज में हम नाक का पर्दा टेढ़ा होना ये भी बोला जाता है। तो उस डेविएशन के कारण जब वो प्रेस करता है तो हमारी नर्व प्रेस होती है, तो हम उसे जो है पेशेंट को हेडेक स्टार्ट हो जाता है, नंबर वन। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण है दोस्तों, जो हमारा nose है, इस nose के पास में जो चीक की बोन है, ये हमारी फ्रंटल बोन है, ये एथमॉइड बोन है, उसमें मधुमक्खी के छत्ते की जैसे एक खाली स्पेस होता है, उसको क्या बोलते हैं? साइनस।
बहुत बार आपने सुना होगा कि साइनस प्रॉब्लम है। ये क्या है साइनस? हमारे nose से जुड़ा हुआ एक सिस्टम है जो हमारी एयर को प्यूरिफाई करता है, ह्यूमिडिफाई करता है और हम जो बोलते हैं हमारी आवाज़ को एक रेजोनेंस देता है। आप अपना नाक ब्लॉक करके बोल के देखो, आपकी नाक में रेजोनेंस नहीं होगा, एक आवाज़ मोटी होगी। तो ये काम हमारे साइनस का है। दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि हमें nose के अंदर एलर्जी या किसी इन्फेक्शन के कारण या किसी भी कारण जो है हमारे साइनस में जब मांस बन जाता है, फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, पार्टिकुलरली हमारे फ्रंटल साइनस के अंदर, तो हमें हेडेक स्टार्ट होता है। एंड इसमें एक महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, हमें कैसे पहचाना जाए। जब आप लेटे रहते हो घर पे तो वो फ्लूइड बिल्कुल फ्लैट होता है, आपको पेन नहीं होगा। और जैसे ही आप खड़े होते हो या ऑफिस जाते हो और वो फ्लूइड आगे आता है, हमारा साइनस स्ट्रेच होता है, हमें पेन होता है। What is the name of that headache? Office headache. उसको हम ऑफिस हेडेक बोलते हैं। पेशेंट बोलेगा सर मैं तो ऑफिस जाता हूँ जब भी हेडेक होता है। लोग समझते हैं इसको ऑफिस में काम के कारण हेडेक है, जबकि उसको काम के कारण हेडेक नहीं है दोस्तों, उसकी साइनस में प्रॉब्लम है मे बी। इसलिए क्या है, हमें जो है उसका उचित जो है वो ट्रीटमेंट कराना चाहिए। इसके अलावा बहुत बार दोस्तों nose में कोई मांस बन गया, कोई कैंसर हो सकता है, मैलिग्नेंसी हो सकता है। एंड बहुत बार nose में क्या है, जाने अनजाने में कोई हल्का ट्रॉमा हो जाता है, या nose पिकिंग के कारण क्या है कि हमारा जो nose है उसके सेप्टम में पस एक्यूमुलेट हो जाता है, जिसको हम सेप्टल एब्सिस बोलते हैं। दोस्तों उसके कारण भी हमारे को हेडेक होता है। एंड बहुत बार आपने देखा होगा, मोस्टली ये प्रॉब्लम जो मैं बता रहा हूँ ये किनको होती है, जो डायबिटिक होते हैं पेशेंट्स, जो अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है, उनकी nose पे आगे के पार्ट में यहाँ टिप पे यहाँ उनकी क्या है एक फ्रंकल बनता है, एक इन्फेक्शन स्टार्ट होता है। और उस इन्फेक्शन के कारण क्या है, पेशेंट को इतना सीवियर पेन होता है कि वो उसको टच भी नहीं कर पाते और अल्टीमेटली उसको क्या है, severe pain, severe headache start होता है। एंड अल्टीमेटली उसको सीवियर हेडेक स्टार्ट होता है। दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात है जो आपको हमारे लाइफ में होनी चाहिए। अगर हमारे फेस पे कहीं इन्फेक्शन होता है, बट पार्टिकुलरली इस फेस के ये जो एरिया है हमारा nose का टिप और हमारा अपर लिप, जो मैं आपको बाउंड्री बता रहा हूँ, this is the danger zone of the face. कभी भी इसके इन्फेक्शन को लाइटली नहीं लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ की जो ब्लड सप्लाई हमारे ब्रेन से डायरेक्ट कम्युनिकेट होती है, अगर किसी कारण से यहाँ का जो इन्फेक्शन है उसको ट्रीट नहीं किया गया तो आपको मेनिंजाइटिस या ब्रेन में इन्फेक्शन होने के बहुत ज़्यादा खतरा या चांस होता है। इसलिए इसको danger area of the face का नाम दिया गया है। बाकी रेस्ट ऑफ फेस पे इतना डेंजर नहीं होता।
सो ये भी एक इम्पोर्टेंट हेडेक का कारण है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं कान से रिलेटेड, बहुत बार क्या है हमारे ear के अंदर कोई फंगल इन्फेक्शन होता है और उसको ट्रीट नहीं किया गया टाइम पे, उसको क्लीन नहीं किया गया, तो कान के अंदर क्या है कि उस इन्फेक्शन के कारण घाव बन जाता है और उस घाव के कारण हेडेक होता है। दोस्तों दूसरा एक इम्पोर्टेंट जो रीजन है, अगर आपके कान के पर्दे में छेद है और आपने लंबे समय तक उसका इलाज नहीं कराया, उस कान के पर्दे के छेद के कारण कान के अंदर इन्फेक्शन स्टार्ट हो जाता है। और दोस्तों हमारा कान और हमारा दिमाग, उसके बीच में एक पतली हड्डी होती है जिसको हम ड्यूरल प्लेट्स बोलते हैं। दोस्तों इन्फेक्शन और जो मवाद है अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर बहुत बार उस हड्डी को भी खा के या हड्डी में भी छेद करके हमारे दिमाग में चला जाता है या जाने वाला होता है, तो उसके कारण भी बहुत सीवियर हेडेक होता है। सो ये कान से रिलेटेड प्रॉब्लम है जिनके कारण हेडेक है। इसलिए अगर आपको डॉक्टर ने ये बताया है कि आपके कान के पर्दे में छेद है, तो उस दिन का इंतज़ार नहीं करना कि वो मवाद मेरे दिमाग में जाएगी जब मैं ट्रीटमेंट कराऊंगा, क्योंकि उस टाइम पे ट्रीटमेंट आपका ENT surgeon नहीं करेगा, उस टाइम पे न्यूरो सर्जन करेगा। जहाँ पे दिमाग में पस इकट्ठी होगी उसको निकाला जाएगा। इसलिए ऐसा नहीं बनेगी आने वाले जब होगा जब देखा जाएगा, जब और ही कुछ होगा दोस्तों। इसलिए क्या है, अगर आपके ear के अंदर परफोरेशन है तो तुरंत उसको जो है वो ठीक कराना चाहिए, क्योंकि आजकल ऐसी सुविधा है जिससे कान के कहीं कोई चीरा या लगने की ज़रूरत नहीं, दूरबीन से उसको ठीक किया जाता है। क्योंकि अमूमन इंसान क्या है उसी चीज़ का इलाज कराता है जिससे पेन होता है। आज किसी के अपेंडिक्स का पेन होता है वो तुरंत इलाज कर लेगा या इस लाइफ दुनिया में नहीं रहेगा, लेकिन कान के अंदर छेद के कारण कौन सी दुनिया आपकी रुक रही है, इसलिए आप ट्रीटमेंट नहीं कराते। लेकिन वो दिन सोचो जिस दिन ऐसी वो किसी के साथ भी हो सकता है। सो ये है कान से रिलेटेड प्रॉब्लम जिनके कारण हेडेक होता है। अब इसके बात करते हैं गले में। दोस्तों गले के अंदर कॉमन जो हमारा रिकरेंट टॉन्सिलाइटिस होता है उसके कारण भी जो है हमारे को जो है वो हेडेक होता है। एंड मोस्ट कॉमन जो मैंने प्रैक्टिस में देखा है, जो पेशेंट्स आते हैं पार्टिकुलरली मैंने patient in the stress, family stress हो सकता है, जॉब की स्ट्रेस हो सकता है, एंड मोस्टली जो है एग्जाम में मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं उनकी जो अल्सर हो जाता है, जिसको हम बहुत बड़ा अल्सर, जिसको हम एप्थस अल्सर बोलते हैं, उसके कारण भी सीवियर हेडेक होता है। बहुत बार कोई टंग पे अल्सर हो गया। सो ये हमारे कॉमन ENT से रिलेटेड जो है वो रीज़न है जिनके कारण जो है हेडेक जिसको पेशेंट्स को बार बार होता है। इन सब के अलावा दोस्तों अगर आपको ये सब चीज़ें नॉर्मल हैं और फिर भी अमूमन आपको हेडेक होता है, तो जिसको हम माइग्रेन का नाम दिया है वो बहुत अलग अलग टाइप का होता है। क्लस्टर हेडेक होता है और अलग अलग टाइप्स के हेडेक होते हैं। बट दोस्तों उसका भी अपना एक ट्रीटमेंट होता है, एक मेडिकेशन होता है जिसको कंटिन्यू लेके धीरे धीरे करके उसको टेपर किया जाता है। बहुत बार दोस्तों ENT भी नॉर्मल होता है, आपका माइग्रेन भी नहीं होता और उसके बाद भी हेडेक होता है। This is the personality disorder. आपको किसी ने कोई बात बोली, आपने तुरंत उसकी बात के अंदर दिमाग में, जहन में इतना उसको बिठा ली कि आपको 3 दिन तक हेडेक होता है।
इसलिए दोस्तों, ऐसी अगर आपको प्रॉब्लम है तो start the medications and avoid that habits. आपको कोई मेडिकेशंस और DOCTOR के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी, बट वो आपके हाथ में है। आप खुद अपने DOCTOR हैं क्योंकि आपका खुद ही उसके पास उसका कारण है। So you just improve your personality and अगर आपको कोई लाइबल रीजनेबल कोई रीज़न है तो उसको फिर DOCTOR उसको ट्रीट करता है। सो दोस्तों, देखा आपने कि लाइफ अगर हेडेक है तो वास्तव में जीना मुश्किल है, लेकिन अगर उस हेडेक से बचा जाए तो रियली लाइफ को जीने में आपको बड़ा मज़ा आएगा। सो इसलिए दोस्तों, this information really is useful for you and definitely you can share to this information to your friends and family and colleagues, जिससे उनको कोई इस टाइप की प्रॉब्लम हो तो उनको जो है वो रिलीफ हो सके। Thank you.